अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, welcome back. इस वीडियो में हम लेकर आए हैं ट्रेडिशनली इंस्टेंटली हम घर पर कैसे बनाएंगे raw mango pickle recipe जो विलेजेस में बनाते हैं। परफेक्ट टिप्स और ट्रिक्स के साथ, मेजरमेंट के साथ हमने इस वीडियो में शेयर किया है। वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत करिएगा, स्किप करेंगे तो समझ में नहीं आएगा। यहाँ पर हमने 3 मीडियम साइज़ कच्ची कैरी जो खट्टी है उसे ले लिया है, स्मॉल पीसेस में कट कर लिया है। मेजरमेंट कप से मेजर किए तो 2 कप्स है ये फुल। और इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ कप लाल मिर्च पाउडर और हाफ कप ऐड कर देंगे नमक। नमक और मिर्च ज़्यादा ही रहता है achar recipe में। हल्दी ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून। नमक और हल्दी की क्वांटिटी ज़्यादा रखिए क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है, आपका achar जल्दी ख़राब नहीं होगा। नमक और हल्दी आप ज़्यादा रखोगे तो। 8 to 9 हम ऐड कर देंगे साबुत लहसुन के पीसेस छील कर। अब यहाँ पर हम पैन में डाल देंगे साबुत मसाले, ज़ीरा हाफ कप, राई क्वार्टर कप, 1 टीस्पून मेथी दाने और 1 टीस्पून कलौंजी। इसे हम भून लेंगे 2 मिनट के लिए। 2 मिनट भूनने के बाद, ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डालकर फाइन पाउडर बना लेंगे। फ्रेंड्स, मेरे ये tips, tricks, perfect measurement, achar बनाने की रेसिपी raw mango pickle अच्छा लगा, पसंद आया, हेल्पफुल है तो लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि दूसरों को हेल्प हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए बेल आइकॉन के साथ और ऐसे हेल्पफुल वीडियोस के लिए। अब यहाँ पर हमने जो फाइन पाउडर बनाया है मसालों का, साबुत मसालों का, ऐड कर देंगे रॉ मैंगो पीसेस में। तड़का लगाने के लिए एक पैन में ऐड कर दिया है 150 ml cooking oil. Oil ज़्यादा ही होना चाहिए achar recipe में। साबुत मसाले हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ज़ीरा, 1 टेबलस्पून राई, 5 सूखे लाल मिर्च। अब ये तड़का लगाने के बाद स्टोव का फ्लेम बंद कर दे। थोड़ा सा ऑयल ठंडा होने के बाद 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब हम इसे भूनेंगे 2 मिनट के लिए। इसमें से जो कच्चा स्मेल है चली जाए और इसमें से भीनी भुनी खुशबू आने लगती है। याद रखिएगा, तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, लहसुन जलना नहीं चाहिए, लहसुन और अदरक का पेस्ट। अब ये सभी मसाले रॉ मैंगो पीसेस में मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने तड़का लगाया था वो इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसे एयर टाइट जार में स्टोर करके 6 मंथ्स तक रखकर खा सकते हो। ये ख़राब नहीं होगा अगर आपने इस तरह से बनाया जो हमने इस वीडियो में शेयर किया है, परफेक्ट मेजरमेंट, टिप्स और ट्रिक्स के साथ। यहाँ पर एक बात का ख्याल रखिएगा, 2 से 3 बार मिक्स करिएगा हफ्ते में, या नीचे से ऊपर स्पून से, ताकि स्पाइस।
कच्ची कैरी का achar recipe रेडी है। नेक्स्ट हम बनाएंगे रॉ मैंगो चटनी रेसिपी। तीखी कैरी की चटनी रेसिपी टिप्स और ट्रिक्स के साथ।
इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है 4 मीडियम साइज़ कच्ची कैरी जो खट्टी है और स्किन के साथ ही हमने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। हाफ कप ऐड करेंगे मिर्ची पाउडर, मेजरमेंट आप देख सकते हो, परफेक्ट मेजरमेंट होना चाहिए, आपकी चटनी जल्दी ख़राब नहीं होगी। 1/3 कप ऐड करेंगे नमक और 1 टेबलस्पून ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। मिर्ची, नमक और हल्दी पाउडर की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा ही रखी है क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। नमक और हल्दी आप ज़्यादा रखोगे तो आपका चटनी जो आप बना रहे हो जल्दी ख़राब नहीं होगा। आप 2 से 3 महीने आराम से रखकर इसे खा सकते हो। अब ये स्पाइसेस हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मेरे recipes आप लोगों को अच्छे लगते हो, पसंद आते हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि दूसरों को हेल्प हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए बेल आइकॉन के साथ और ऐसे अच्छे अच्छे मज़ेदार recipes के लिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मिक्स करने के बाद साबुत मसाले ले लेंगे। साबुत मसालों में हमने लिया है यहाँ पर हाफ कप ज़ीरा, क्वार्टर कप, 1/4 कप धनिया, साबुत धनिया। इसे पैन में डालकर भून लेंगे 2 मिनट के लिए। भूनने के बाद ठंडा करके मिक्सी जार में डालकर फाइन पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने फाइन पाउडर बना लिया है। अब ये जो फाइन पाउडर है हम इस कैरी के मसालों में ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार बनता है फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आपके घर में करी ना हो तो आप गरम-गरम खाने में हॉट राइस में देसी घी, क्लैरिफाइड बटर डालकर इसे खा सकते हो मिक्स करके चटनी के साथ, बहुत ही मज़ेदार लगता है। अब तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए मैंने ऐड कर दिया है 1 कप रिफाइंड ऑयल। आप ऑयल कौन सा भी यूज़ कर सकते हो, डाल सकते हो चटनी में। 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून राई और 5 से 6 सूखे लाल मिर्च डाल देंगे। जब ये ज़ीरा, राई, लाल मिर्च हो जाए, स्टोव का फ्लेम बंद कर दें। थोड़ा ठंडा होने के बाद, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए ऑयल। 1 टीस्पून हम ऐड कर देंगे यहाँ पर दरदरा पिसा हुआ लहसुन का पेस्ट। अब ये लहसुन के पेस्ट को 2 मिनट के लिए भून लेंगे। यहाँ पर स्टोव का फ्लेम बंद है और ऑयल भी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा ठंडा कर ले क्योंकि हमें लहसुन के पेस्ट को जलाना नहीं है। 2 मिनट के लिए भून लेना है ऑयल में ताकि इसमें से जो कच्ची स्मेल है, कच्चापन है, वो चली जाए। अब ये तड़का हम क्या करेंगे, चटनी में इस तरह से डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप एयर टाइट जार में स्टोर कर कर रख सकते हो। 2 से 3 महीने के लिए आप आराम से इसे खा सकते हो। उम्मीद करते हैं कि आपको ये चटपटी, तीखी, मज़ेदार चटनी रेसिपी जो कच्ची कैरी से हमने बनाई है पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए बेल आइकॉन के साथ और ऐसे मज़ेदार recipes के लिए। अब हमें इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।